अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं Dr.Azeem Sherazi, Al Moiz homeo clinic Abbottabad से। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको वर्टिगो की काजेज, सिम्टम्स एंड प्रिवेंशंस के मुतल्लिक बताया था, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल वर्टिगो के टेन रिस्क फैक्टर्स के मुतल्लिक बताना चाहता हूँ। So listen viewers, there are ten risk factors of vertigo. Number one, trauma, सदमा। सदमा की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर टू, ईयर डिजीज, कान की बीमारी की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर थ्री, वेस्टिबुलर न्यूराइटिस, कान की अंदरूनी सोजिश की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर फोर, ओटाइटिस मीडिया, दरमियानी कान की सोजिश की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर फाइव, ओटोस्क्लेरोसिस, कान की भूल भुलैयों के अंदर एक हड्डी को उभरना, इसकी वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। Number six, C N S disease, central nervous system की बीमारी की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर सेवन, मेनियर डिजीज़, बहरेपन के करीब होना, इसकी वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर एट, एकूस्टिक न्यूरोमा, ऐसी रसूली जो कैंसर ना हो, इसकी वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। Number nine, a sudden hearing loss, अचानक समात का नुकसान होना, इसकी वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। नंबर टेन, सर्वाइकल वर्टिगो, उनकी मोहरा की बीमारी की वजह से भी वर्टिगो काज हो सकता है। So these are ten risk factors of vertigo. ये वर्टिगो के दस ख़तरनाक अवामिल हैं जो मैंने आपको बता दिए। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको वर्टिगो की प्रिवेंशंस के मुतल्लिक बताया था, सो काइंडली आप उन प्रिवेंशंस को फॉलो करें ताकि आप वर्टिगो से बच सकें। होम्योपैथी में हर किस्म की वर्टिगो का बेहतरीन इलाज मौजूद है, बेहतरीन रेमडीज़ के साथ। उम्मीद है आज की यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। लास्ट में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली बेल का बटन दबाएं, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।